प्राजधानी दिली के ललित कला एकडमी में तुरस्वट्वी राष्टी कला परदस्नी का आयोजन किया गया इस परदस्नी का उडगाटे ने ब्रैत्ता मौनोगत जोसी और लेखक चंदप्रकास सिर्वेदी और कलाकार वासुधियों ने किया कमानी एडिटोरिय में आईजित इस कारके में कला भूमी इंस्ट्यूट आप आइन आर्ट्स के संस्तापक अजगर अली विसेस अस्ति के रूप में मौजूद रहे वहीं आप पोता दें कि पूरे भारत से हाजारों आवेतिकों में से इस प्रदस्तिनी में पूरे भारत से 20 कलाकार चुने गए और 20 कलाकारों को उठगाटल संहारों में एक पड़िका और एक पर्मार पत्र दिया गया लाख रूपे और नगत पूर्षकार भी जो है बो दिये गये कला भूमी इस्टूट और फाइन आर्ट्स एंड डिगने ने 60 से अधिक छातराओं के साथ गैलरी का दोरा भी किया जो बर्तमान VFF, MFF डिग्री और डिप्लोमा छातर उन्हें पेंटिंग, मूर्ति कला, डिजाइन और अमरित कला से यहाँ पर बहुत कुछ सिखाया है मास्टर ब्रस स्टॉक पेंटिंग का लाइफ परदसन भी यहाँ पर किया गया परत्यात कलाकार प्रफेसर अर्मान सिंग ने भी किया कला भूमी डिप्लोमा इन फाइन आर्ट्स की छातरा साच्छी ने लाइफ डेमो के लिए मौडल की भूमका निभाई आप पोता दें कि एन आईडी और अन्न कॉलेज ऑफ आर्ट्स जामिया मिलिया इसलामी से आईस सभी छातरों ने रंगों की कई बरस स्टॉक सीखे ललित कला एकड़मी के अध्यच भी नागदास जी के कला भूमी अम ललित कला एकड़मी के कारियों की सारहना भी करी आप पेंटिक देख सकते हैं किस तरीकी की जो कित्रकला है वो करी गई है इसकी पूरी एकड़मी यहां पर लगी और ललित कला एकड़मी ने इस परियास की कला छेत से जुड़े लोगों की सहराना भी करी और आप देखिए किस तरीके सा आप आर सोनी नूच पर देख रह अब आई सुनवाते हैं कि क्या कहा गया इस कुरी कला पर देखिए को लेकर आर सोनी नूच के लिए क्या में में धर्माग साथ मनुष कुमार की रिपोर्ट देखिए आज आजकल बलके बच्चे की फीचर हमारे टाइम की जैसे होता था कि कॉलेज में अगर कोई दाखिला ले तो माबाब तो पहली गालिया बुली दे देते थे तुम मर जाओगे तुम भुके रहोगे ऐसा ही आप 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 ऐसा नहीं है सोसिलोजिकल के परिवर्टन बहुत आया है आजकल के माबाब चाहते हैं क्योंकि अभी अभी आज मैंने कॉलेज अपार्ट का नियू कमर्स की वेलकमिंग एड्रेस करते हुए आज मैंने गया था कॉलेज अपार्ट में करीबं सारे तीन सो चार सुका स्टूडन्स दाखिला लिया एक साल के अंदर जो देखने लायक है और सारे बच्चे के अंदर जो जोज देखा मैंने कि उनके पता जी माता जूद के पेरेंट्स ने काफी प्रोस्तान देता होगा बहुत दे रहा होगा नहीं तो फिर वो आठ कॉलेज में क्यों आएंगे तो इसलिए चेंजिस तो बहुत हैं मार्डन जेनरेशन के पेरेंट्स इतने कंसर्वेटिव नहीं हैं कि तुम आर्किटेट में जो कि तुम डॉक्टरी पढ़ो तुम इंजिनेर पढ़ो आठ कॉल में जूति के आजिरेंगेमिक यए अच्छा काम करके ही आठ एक आठ कोल आज करते हैं उसके लिए भुजसत विल्कल ब्राइट है विल्कल ब्राइट यह PUारेट अबचो क्या मैसिदो से नँना चाहेंके इसमें और चाहें नहीं है अर्चा कुरो गीं dalejं eerste निटिशिकोगे इसमें पार्सिपेट करते हैं और यह नेशनल लेवल है मतलब अगर बात करें तो नेशनल लवोर्ड यहां से डिक्लेर होता है को भी सिर्फ टॉंटी आट्डिस्ट का लास्ट विक ही इंगे प्रवाम पुर अगनाइज हुआ था जिसमें मनो जोशी जी जो है जो अधुम श संस्ता ने दिया है हजारो मलब लाकू करोड़ों ऐसे आर्टिस जो यहां से निकले हैं इतियास काफी पुराना है और आट की जहां तक बात करें हम भी चोटी सी इंडिस्टी में काम कर रहे हैं करेबन 20-25 स्टेट से हमारे पास भी बच्चे आ रहे हैं बट एक्शल बात क ा गुछ ब्रूसरी एपोरे बहुत-बड़ी बात हो जाती है कि अगर ऐसे लोग उन कियो सोच यह फिल्ड में में आगर् से लोग ऀसे वोता है एक एक्सिशन से जो पर चला जाता है नहीं चला जाता है अप्रेक वाइबरेशन नहीं होता है तो अमने सचे उसको तो ड़ा चेंज करके ऐसे कुछ पांशन करें च्टूड़न्स कम अट्राइक करें क्यों कि यह वल बदिंग आर्टिस्ट उसका अंदर आग जलाना पड़ता है क्योंकि आने में यहीं लोग आर्ट फिल्ड का बड़ा बड़ा आठिस बनेंगे हमारा एक्टिविटीज करनें अभी और भी करना है साती साथ मैं सोचते बच्चों को ज्यादा इंवोल्ड करें उसका इंड्रेस्ट बढ़ा दे अगर देखा जाए जिसे अग भाते पहले अप बच्चों को लेवल में पहुंचाना है प्रवस्टेर सम क्या होता है किसका मार्केट अच्छा पकड़ गया फिर वह कंडिनिसली काम करना शुरू ओता है प्र पर शना अंदर पहुंचने में बहुत सारा स्ट्राइगल करना पड़ता है अभी कह नया मुम प्राइटेरिया नहीं है इसलिए ना कौन अच्छा अमेरिकन इंग्लिश बोलता है कोन उसका पैसा है तो आठ फील्ड में गुस्ते रहते हैं जल्दी आप महीन महीन शो करके अपना आइडनिटी बेंटा है बट उसी में नया नहीं लोगों को बड़ा मिस्गेड होता है इसलिए ना अच्छा वर्कॉफट को समझाने के लिए भी हमारे इस तरह वक्षॉप इस तरह एक्सिविशन से ना कामा होगा अभी आप कोई भी आप्स्टाक्ट आथिस को ऐसे प्रणाम सिंग जी कर रहे वहां को कर सकता है नहीं कर सकत कि अभी फील्ड में काम कर रहे तो एक टीछ लोगों के भी उसका अपना कॉंट्रिबूशन साहिए तो आर्टिस लोगों को आपने आने वाले जन्रेशन को कैसे अच्छा रास्ता दिखाएंगे असा नहीं है सिंबल वे में में तुम उसके कुछ भी करके आर्ट है भोलना वो ट्रेंड कतम करने के लिए हम हैसा कुछ प्रोग्राम करते हैं